इस इस दो मोस्त इसीएस्ट सूप यू कन एवर मेक तो मीट भी सूप और थोड़े से वेजिस मेरे पास यही सारे थे तो मैंने बस इतना ही डाला वेजिस आपके पास जो भी अविलेवल होगा आप वह एड कर सकते हैं और मोस्त इंपॉर्टन इस जींजर और ब्लैक पेपर यह दोनों इंपॉर्टन इसलिए हैं क्योंकि जब मैंने यह बनाया था सूप तब मुझे बहुत कोल्ड था और यह सूप पीके मुझे बहुत ज्यादा रिलीफ मिला था आपके घर में अगर कुछ भी सबजी नहीं है तो भी आप यह सूप बना सकते हो आपको बस टमाटर अगर प्याद चाहिए ऊद्ध है उसे अच्छे से प्राइक कर लीजिये जीए के बाद आप स्कूप डाल दीजियें बहुत सरे प्र अगर आप बीमार हो तो इसके बाद आप आप इस वेज Dulा से पानी डाल दीजिए स्ट अवाह क्या बब यहादा स्टमीन सरे करके बहुत तक उसमें एक बॉइल ना आ जाए प्लस थोड़ा सा गाड़ा ना हो जाए और आप अपने एकॉर्डिंग जो तीखा है सूप का तीखा वह आप अपने एकॉर्डिंग डाल सकते हो मुझे थोड़ा कम लगा था तो मैंने डाल दिया जैसे इस सूप अच्छे से बॉइल हो जाता है थोड़ा सा गाड़ा हो जाता है आपने जो अंडा फेट के रखा था उसमें आप धीरे-धीरे से एड़ कर दीजिए यहां पर एक ट्रीक है अगर आपको अंडे थोड़े से बड़े-बड़े चाहिए तो आपको ना इसे मुझे पसंद नहीं है तो थोड़ा अंडा का जो पीसे से वह आना चाहिए तो इसलिए मैंने बहुत धीरे-धीरे से इसको मिक्स किया और जैसी अंडे पुरी सूप में मिक्स हो जाता है आपको गैस बन कर देना है और इसे सफ करना है गर्म-गर्म